नमस्कार साथियों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इस वीडियो में बात करने वाला हूं मैं कि टीम बना पाने में यदि समस्या आ रही है या टीम नहीं बन पा रही है तो क्या करना चाहिए। मुझसे रेगुलरली लोग फ़ोन कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, अपने डाउट्स भी क्लियर करते हैं और ज़्यादातर लोगों की कॉमन समस्या है कि सर टीम नहीं बन पा रही है, टीम बनने में परेशानी आ रही है और वो अपनी परेशानियां भी बताती हैं। तो मुझे लगा कि इस विषय पर वीडियो बनानी चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद हो पाए। साथियों, टीम नहीं बन पा रही है, इसके तीन बेसिक कारण हो सकते हैं। तो देख लीजिए तीनों में से कौन सा कारण और तीनों कारणों के निवारण भी मैं बता देता हूं। पहला सबसे बड़ा कारण है कि आप खुद टीम लीडर नहीं है या टीम मटेरियल नहीं है। अगर व्यक्ति खुद ही टीम लीडर ना हो, टीम मटेरियल ना हो, तो लोग उसके साथ जुड़ेंगे तो, लेकिन वो टीम के रूप में नहीं जुड़ पाएंगे। वो इसके दोस्त हो सकते हैं, रिश्तेदार हो सकते हैं, एम्प्लॉय हो सकते हैं, लेकिन टीम नहीं बना पाएगा वो व्यक्ति। क्यों? क्योंकि वो खुद ही टीम मटेरियल नहीं है या टीम लीडर नहीं है। अब कैसे पता चले कि व्यक्ति टीम लीडर है कि नहीं है, ये टीम मटेरियल है कि नहीं है? यदि आपको जिम्मेदारी दी जाती है तो आप खुद काम करना पसंद करते हैं या काम दूसरों से करवाना पसंद करते हैं? यह पहला पैरामीटर है जो बताएगा कि आप टीम लीडर हैं या टीम मटेरियल हैं या नहीं है। यदि आपको लगता है कि हर बार खुद काम किया जाए तो आप टीम लीडर या टीम मटेरियल नहीं है। यदि आपको लगता है कि दूसरा कोई काम करेगा तो काम खराब कर देगा, या आप अपने काम में दूसरों की मदद लेने में हिचकिचाते हैं, या आपको लगता है कि नहीं मेरा काम है मैं दूसरों पर क्यों डालूं, तो हो सकता है कि आप टीम ना बना पाएं, आप में टीम मटेरियल ना हो या आप टीम लीडर ना बन पाएं। तो अपने इस नेचर को, इस बिहेवियर को बदलिए। और शुरुआत में शुरुआत में ये गलती होती है, हर किसी को लगता है कि नहीं मेरा काम मुझसे अच्छा कोई नहीं कर सकता, मैं दूसरे को दूंगा तो खराब ना हो जाए। तो सोचिए, जब आपने करना शुरू किया था तो आपसे भी गलतियां हुई होंगी। यदि किसी ने आपको गाइड नहीं किया होता तो शायद आप यहां नहीं पहुंचते, और अगर गाइड नहीं किया तो आपने बहुत सारी गलतियां की हैं। तो आप किसी को सबऑर्डिनेट करने करते समय यह भी तो समझिए कि अगर आप किसी को देंगे नहीं तो सीखेगा कैसे। और आपके साथ तो कोई था नहीं, अगर आप कहते हैं आपको कोई गाइड करने वाला नहीं था, आपने खुद गिर गिर कर गलतियां करके सीखा, तो कम से कम यहां पर उस व्यक्ति के साथ आप तो हैं। गलती हो रही होगी तो आप पकड़ लेंगे, रोक लेंगे, लेकिन इसलिए क्योंकि गलत हो जाएगा काम किसी को ना देना, तो फिर ये ये तो टीम लीडर की निशानी नहीं है, ये टीम मटेरियल की निशानी नहीं है। दूसरा बड़ा रीजन हो सकता है, आप टीम मटेरियल तो हैं, टीम लीडर तो हैं, लेकिन आपको ऐसे लोग नहीं मिल पा रहे जो आपके कहने पर जैसा आप कहें वैसा ही काम कर दें। कई बार टीम क्यों नहीं बन पाती है? क्योंकि हम जब लोगों को डिलीवर कर रहे होते हैं तो जैसा हम रिजल्ट चाहते हैं वैसा रिजल्ट नहीं मिल पाता और हम टीम नहीं बना पाते। अगर ये समस्या आ रही है कि आपको ऐसे लोग नहीं मिल रहे हैं, तो शायद दो रीजन हो सकते हैं। पहला रीजन हो सकता है कि आप सही जगह लोग नहीं ढूंढ रहे। सही जगह मतलब हो सकता है आप अपनी रिश्तेदारी में, अपनी जान पहचान में, अपने जो सर्कल है उसी सर्कल में लोग ढूंढ रहे हैं, और जैसा आपका सर्कल होगा, जिस लीडरशिप स्किल पे आप होंगे, ज्यादातर आपको उसी लीडरशिप स्किल या उससे लो स्केल के लोग मिलेंगे। तो क्या करें, अपना सर्कल चेंज कर लें। तो पहली चीज तो हो सकता है कि जहां आप लीडर ढूंढ रहे हो या जिस तरह के अपनी टीम में मटेरियल ढूंढ रहे हो, आपका सर्कल बहुत छोटा हो, तो सर्कल को बड़ा करिए और कोशिश करिए। कोई हो सकता है दूसरे राज्य में रहने वाला, दूसरे भाषा बोलने वाला, दूसरे कल्चर में पला बड़ा व्यक्ति भी आपका टीम मटेरियल हो सकता है। कई बार हम अपनी जाति में, अपने धर्म में, अपने दायरे में ही व्यक्ति को ढूंढ रहे होते हैं और हमें मटेरियल नहीं मिल पाता। दूसरा रीजन क्या हो सकता है इस समस्या का? दूसरा रीजन ये हो सकता है कि आप लोगों को ऐसा काम दे रहे हैं जिस काम के लिए वो कैपेबल नहीं है या उनमें वो टैलेंट नहीं है। मान लीजिए जिसको ड्राइविंग नहीं आती और आप उसे ड्राइविंग कराएंगे तो क्या होगा? वो बुरा ही ड्राइवर कहलाएगा। किसी को खेती के बारे में नहीं पता, उससे खेती कराएंगे तो खराब ही खेती करेगा। जिसको खाना बनाना नहीं आता उसको खाना बनाने को देंगे तो खराब ही बनाएगा। फिर आप कहेंगे वो टीम मटेरियल अच्छा नहीं है। नहीं, तो व्यक्ति के टैलेंट को पहचानिए और कौन व्यक्ति क्या काम कर सकता है। हर व्यक्ति हर काम नहीं कर सकता, लेकिन हर व्यक्ति कोई ना कोई काम बहुत अच्छी तरह कर सकता है। बेहतर यह होता है उससे पूछ लिया जाए। अगर उससे ना पूछ पाए या वो नहीं बताना चाहता या वो खुद भी श्योर नहीं है तो उसको अलग-अलग काम दे करके देखिए। हो सकता है उसको फाइनेंस का काम पसंद आता हो, हो सकता है उसको मार्केटिंग का काम पसंद आता हो, हो सकता है उसको फील्ड का काम पसंद आता, आता हो, हो सकता है उसको ऑफिस में बैठने का काम पसंद आता हो, हो सकता है उसको राइटिंग रिटर्न काम पसंद आता हो, हो सकता है उसको ओरल काम पसंद आता हो। तो अलग-अलग काम दीजिए, आपको भी पता चल जाएगा, उसे भी पता चल जाएगा। और जिसको जिस काम में मजा आने लगेगा वो, वो आपका टीम मटेरियल बनेगा, वो आपको छोड़कर नहीं जाएगा। तीसरा बड़ा रीजन है टीम ना बना पाने का कि हम व्यक्तियों को या लोगों को उचित सम्मान या उचित जो भी उन्हें रिन्यूमरेशन या पैसा या ज़रूरतें हैं वो पूरी ना कर पा रहे हों। कई बार ऐसा होता है हमें अच्छा मटेरियल तो मिल जाता है, अच्छे टीम मटेरियल मिल जाता है, अच्छे लोग मिल जाते हैं, लेकिन उनकी ज़रूरतें पूरी नहीं कर पा रहे होते हैं। कई बार हम क्या सोचते हैं, सबको बराबर सम्मान दे करके सोचते हैं। अब हर कोई सम्मान का भूखा नहीं होता, किसी को सम्मान के अलावा सामान भी चाहिए होता है। अच्छा, हर किसी को सामान देने की कोशिश करते हैं, बट कई बार सम्मान से छूट जाते हैं। तो क्या करना है, आइडेंटिफाई करिए कहाँ प्रॉब्लम आ रही है। कहीं ऐसा तो नहीं आप सबको बराबर ट्रीट करने की कोशिश कर रहे हैं। एवरीवन is not equal. हम कहते हैं सबके साथ बराबरी होनी चाहिए, लेकिन लोगों के इमोशंस अलग-अलग हैं, लोगों का बिहेवियर अलग-अलग है, लोगों की अपब्रिंगिंग अलग-अलग है, लोगों का कल्चर अलग-अलग है, लोगों की आर्थिक, मानसिक, सामाजिक स्थिति अलग-अलग है। उस स्थिति के हिसाब से हमें लोगों को जज करना पड़ेगा। कई बार हम लोगों को सम्मान दे रहे होते हैं, लेकिन व्यक्ति को सम्मान के अलावा भी कुछ चाहिए होता है। कई बार हम सामान दे रहे होते हैं, पैसा दे रहे होते हैं, लेकिन उसके अलावा भी कुछ चाहिए होता है। तो देखना पड़ेगा किसको क्या चाहिए। आचार्य चाणक्य कहते हैं हर व्यक्ति को एक ही तरीके से इंप्रेस नहीं किया जा सकता। आप आइडेंटिफाई करिए किस व्यक्ति की क्या रिक्वायरमेंट है। किसी को इमोशंस चाहिए होते हैं आपके, किसी को आपका साथ होना ही काफी होता है, किसी को आपके साथ फोटो खिंचवाना ही बहुत ज्यादा पसंद है। कोई ये कहता है कि मैं आपके लिए कुछ भी कर सकता हूं क्योंकि आप मेरी जाति के, आप मेरे धर्म के हैं। कोई कहता है कि नहीं, मैं क्योंकि आप सबका सम्मान करते हैं इसलिए मैं आपका सम्मान करता हूं। तो जो जैसा है उसके साथ वैसा बिहेव करिए, उसकी रिक्वायरमेंट पूरी करिए। सम्मान चाहिए तो सम्मान दीजिए, पैसा चाहिए तो पैसा दीजिए, जो उसको चाहिए, ना कि जो आप देना चाहते हैं या जो आपके पास है। हम क्या सोचते हैं जो हमारे पास है हम वही दे सकते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। हो सकता है हमारे पास जो चीज हो हमें उसकी वैल्यू हो, सामने वाले को ना हो। कई बार उल्टा भी होता है, हमें वैल्यू ना हो, सामने वाले को बहुत वैल्यू हो। तो बेहतर ये रहेगा बात करिए।
टीम बनाना, वैसे भी मैंने कई वीडियोस में बताया, सबसे टफ, सबसे हरकुलियन टास्क है किसी भी नेता के लिए टीम बनाना। या तो टीम बनती नहीं और एक बार टीम बढ़िया बन गई तो आप देखिएगा वारे न्यारे हो जाएंगे साहब, आप इतिहास रच देंगे, आपको काम नहीं करना पड़ेगा, टीम आपको आपकी एक्सपेक्टेशन से ज्यादा बेहतर रिजल्ट ला करके देगी। जिन लोगों ने टीम नहीं बनाई है, नहीं बन पा रही है, उन्हें प्रॉब्लम आ रही है, लेकिन जिन्होंने टीम बना ली है, जिनकी बढ़िया टीम बन गई है, वो बताएंगे उनकी जिंदगी कितनी आसान, उनके लिए राजनीति कितनी आसान हो गई। उनके पास हर काम के लिए अलग अलग व्यक्ति मौजूद है, उन्हें किसी तरह की कोई प्रॉब्लम, कोई टेंशन है ही नहीं। तो मैंने कोशिश की इस वीडियो में बताने की कि टीम बनाने में क्या समस्या आती है और क्या प्रोबेबल सॉल्यूशंस हो सकते हैं, रीजंस हो सकते हैं। फिर भी कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहें, कोई और सवाल है, कोई और इशू है, तो आप डायरेक्ट मुझसे बात कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन जाएगा, मुझे मेरा फ़ोन नंबर मिल जाएगा, डायरेक्ट बात करिए। दो चार पाँच मिनट बात करनी हो, डायरेक्ट बात करिए, कोशिश करूंगा आपको गाइड कर पाऊँ। कोई और सवाल है, किसी और विषय पर वीडियो चाहिए, कुछ और पूछना चाहते हैं, तो वीडियो के कमेंट में लिखिएगा कि आपको किस विषय पर वीडियो चाहिए, मैं कोशिश करूँगा उस विषय पर वीडियो बनाऊँ। आज के लिए इतना ही, आगे किसी और विषय पर बात करेंगे। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।